Hello guys, welcome back to our channel Back From The Dead So, आज की वीडियो में दोस्तों आपको बताऊंगा अगर आपके भी Axis Bank एप में ये प्रोब्लम आ रही है कि लिखा रहा है, Error EC 2003 Check Date and Time तो ऐसा कुछ लिखा रहा है तो इस प्रोब्लम को कैसे fix करें आज की वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक जुरूर कीजिएगा हमारी चैनल Back From The Dead को सब्सक्राइब करें ऐसी नहीं नहीं इंफॉर्मेटिव और नोलेजबल वीडियो देखने के लिए तो चलिए इस वीडियो को शुरू किया जाए तो इस प्रॉग्लम को fix करने के लिए सबसे पहले हमें अपनी डिवाइस की setting है इसको open कर लेना है setting open करने के बाद यहाँ पे हमें अपना जो date and time है उसको search करने है तो यहाँ से मैं आपना जो date and time उसको search करके open कर लेता हूँ आपको भी same step follow करने है तो यहां से date and time आ चुका हैं तो इस पे क्लिक करता हूँ तो इस पे क्लिक करने के बाद यहां पर multiple options दिखे रहे हैं तो आप देख सकते हूँ मैं इसको open कर देता हूँ तो आपको भी same step follow करने हैं तो सबसे उपर लिखा रहे हैं use network provided time और time zone भी है तो यह दोनों enable हैं तो आपको क्या करने हैं इन दोनों को off कर देना है तो यहां से मैं दोनों को off कर देता हूँ इन दोनों को off करने के बाद यहां से date and time है उसको क्या करने हैं आपको तो यहां से date and time है उनको आपको ठी कर देना है अगर आपके कुछ date and time में कुछ गलती हैं कुछ गड़ बल हैं उनको पूरी accurate कर लीजेगा accurate करने के बाद एक बार यहां से आपको am और pm भी check कर लेना है तो am और pm चेक करने के बाद हमें user network provide time और time zone को on कर देना है और जो time zone है उसको select कर लेना है time zone select करने के बाद time format select कर लीजेगा और time format जैसे आपने select किया उसके बाद इन दोनों को enable कर देजएगा enable करने के बाद एक बार अपने device को restart किजएगा device को restart करने के बाद पांच मिनट बाद फिर आपने एप को ओपन करके देखिएगा जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो आपके एप में सॉल्व हो जाएगी और अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है फिर भी आप कमेंट सेक्षिय में बता सकते हैं आप वीडियो पिसंद आए वीडियो को लाइक करें और वीडियो को जाद से जाद है लोगों तक शेयर करें